हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं मनीषा आप सभी का स्वागत करती हूँ Manisha Kitchen में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? मैं आशा करती हूँ कि आप सभी लोग जहाँ भी होंगे स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और एकदम बढ़िया से होंगे। तो अभी दोस्तों दोपहर के बाद का टाइम है और मैं आ गई हूँ अपने बगीचे में। हमारे बगीचे में चलिए दोस्तों आप लोग को दिखाते हैं कि क्या-क्या यहाँ पर लगा हुआ है। तो इधर देखिए आम है और केला लगा हुआ है और उधर खेत में धान लगा हुआ है। तो धान में पूरा पानी है और इधर देखिए केले के पेड़ में केला बहुत अच्छा फला हुआ है। देखिए केला का घार कितना बढ़िया नीचे की तरफ लटका हुआ है, देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है और ये केला तैयार भी हो गया है। तो चलिए दोस्तों हम देखकर यहाँ सर जो बढ़िया बढ़िया केला है उसे तोड़ते हैं। तो यहाँ पे देखिए डेलई पकड़े हुए हैं साजन और मैं केला को काट रही हूँ। केला बहुत ख़तरनाक जगह है, देखिए नीचे से जो है कि पानी जा रहा है और ऊपर केला फला हुआ है। तो बस बहुत बचा के देखिए मैं यहाँ से काट रही हूँ केला और मुझे काटने में बड़ा अच्छा लग रहा है। मतलब जब भी मैं आ, कोई भी फल तोड़ती हूँ पेड़ में से ताज़ा ताज़ा तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए यहाँ से हम अपने ज़रूरत के हिसाब से केला को काट लेते हैं और ये केला तो तैयार हो गया दोस्तों। आप इस kele ki sabji बनाइए, पकौड़ी बनाइए, बहुत सारी रेसिपी इसकी बनाई जाती है। तो हमने ऊपर का पूरा हिस्सा वाला जो था वो पूरा काट लिए हैं। तो चलिए अब हम केला को लेकर चलते हैं नल के पास। तो देखिए दोस्तों नल में पानी आ रहा है तो मैं सभी केले को बाल्टी में डाल देती हूँ। एक बार मैं इस केले को साफ पानी से बढ़िया से धो लेती हूँ। दोस्तों केला तो कई दिन से ये तैयार था, सभी लोग कई दिन से बोल रहे थे कि इसकी कोई रेसिपी बनाइए, लेकिन समय ही नहीं मिल पा रहा था कि मैं पीछे जाऊं और केले को काट कर ले आऊं। तो आज टाइम मिला है तो मैं सोची क्यों ना अपने दोस्तों को भी शेयर कर दूं। तो यहाँ पे देखिए हमारे मन्नू बाबू खेल रहे हैं और ये देखिए मिर्चा पकड़ लिए हैं। जब भी मैं कोई रेसिपी बनाती हूँ या साग सब्जी लेकर बैठती हूँ काटने छाटने के लिए तो मन्नू ज़रूर आ जाते हैं वहाँ पर परेशान करने के लिए। तो देखिए मैं अभी यहाँ पर प्याज ली हूँ, लहसुन और हरा मिर्च ली हूँ। मन्नू भी मेरे पास बैठे हुए हैं और इधर मैं केला का छिलका उतार ली हूँ। और देखिए केला का छिलका उतारने के बाद मैं इसे पानी में डाल दी थी ताकि ये केला काला ना पड़े। तो इसके साथ हम यहाँ पर लिए हैं बेसन और देखिए केला को पानी में अभी डाले हुए हैं और साथ में प्याज भी लिए हैं और हरी मिर्च लिए हैं। तो सबसे पहले हम केला को पतले पतले पीस में काट लेते हैं। दोस्तों केला की बहुत सारी रेसिपियाँ बनाई जाती है, लेकिन आज मैं अभी तक बताई नहीं कि आज मैं आप लोगों के बीच कौन सी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो दोस्तों आज मैं बनाने वाली हूँ केला का चटपटा पकौड़ा, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। तो आइए दोस्तों आप लोग को बताऊं कि ये kele ka pakoda मैं कैसे बना रही हूँ।
ऐसे तो kele ka pakoda सभी लोग बनाते हैं, लेकिन आज मैं अपने सासू माँ के बताए हुए तरीके से केला का पकौड़ा बना रही हूँ। तो इसके लिए देखिए हम एकदम पतले पतले केला का पीस काट ली हूँ और इसके बाद एक हमने प्याज भी काट लिया है इसमें, और इसमें दो तीन हरी मिर्च भी काट लेते हैं ताकि इसका फ्लेवर थोड़ा तीखा तीखा आए। तो अब हम इसमें डाल देते हैं अजवाइन। इसमें डाल देते हैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जो कि तीखा बिल्कुल नहीं होता है, कलर देता है। और इसमें हल्दी पाउडर डाल देते हैं, थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा धनिया पाउडर। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक भी डाल देते हैं। दोस्तों, हमने इस केले के पकौड़े में बनाने के लिए सभी मसालों को डाल दिए हैं। अब चलिए इसे बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के साथ साथ जो इसमें का प्याज है वो एकदम बारीक हो जाएगा। तो देखिए, मसलने से ये केला भी थोड़ा सा मतलब छोटा-छोटा टुकड़ा हो गया और प्याज भी इसमें गल कर एकदम बारीक हो गया है। अब हम इसको बेसन में डालते हैं। बेसन में डालने के बाद इसे बढ़िया से हम मिक्स करेंगे। इसमें अभी हम पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे, क्योंकि नमक डालने के बाद ये प्याज और केला थोड़ा सा पानी अपने आप छोड़ता है। तो देखिए, अभी तक हम इसमें पानी नहीं डाले हुए हैं। लगता है ये पूरा बेसन ऐसे ही बिना पानी का लपट जाएगा। तो देखिए, अभी तक हम इसमें पानी नहीं डाले हैं और ये देखिए, ये लग रहा है कि एकदम तैयार हो गया है। लेकिन मैं इसमें थोड़ा सा पानी का छींटा मार के इसको बढ़िया से बैटर तैयार कर ली हूँ। अब चलिए गैस को ऑन करते हैं और इस पे रखते हैं कढ़ाई। इसी कढ़ाई में मैं इस पकौड़े को छानने वाली हूँ। तो दोस्तों, आज मैं सरसों के तेल में पकौड़ा बनाऊंगी। सरसों के तेल में पकौड़ा बहुत ही अच्छा और एकदम कुरकुरा नरम होता है। तो चलिए तेल को डाल दिए हैं। अब हम पकौड़ों को बनाते हैं। तो यहाँ पर हम पानी लिए हैं कटोरी में, हाथों में थोड़ा सा पानी लगाएंगे और फिर इसके बाद बैटर को एक बार मिक्स कर देते हैं और फिर पकौड़ों को तोड़ते हैं। तो देखिए दोस्तों, पकौड़े हमारे कढ़ाई में छना रहे हैं, देखने में बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। अगर इस तरीके से पकौड़े बनाएंगे दोस्तों तो तेल पकौड़े के अंदर बिल्कुल नहीं सूखता है, बहुत ही अच्छा और एकदम नरम बनता है पकौड़ा। तो एक बार का हम पकौड़ा इसमें छान लिए हैं। अब हम इसे चला बला देते हैं और देखिए एक तरफ से अच्छे से सिक गया है। तो अब हम इसे दूसरे साइड पलट देते हैं।
तो देखिए दूसरे साइड भी अच्छे से सिक गया है और इसका कलर देखने में एकदम गोल्डन ब्राउन हो गया है। बहुत ही अच्छा देखने में लग रहा है इसका कलर। अब ये तैयार हो गया है तो चलिए दोस्तों अब हम इसे छान लेते हैं। यहाँ पे हम छन्नी लिए हैं तो ये पलटा मैं ली हूँ बहुत ही छोटा, तो बन नहीं पा रहा है इसे। तो बस ऐसे ही एक बार का निकाल देते हैं, फिर दूसरे बैच का देखेंगे कि क्या करना है, पलटा चेंज करना है या फिर कैसे करना है। तो एक बार का तो देखिए हमने छान लिया है। पकौड़ा देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। अगर इस तरीके से बनाएंगे दोस्तों kele ka pakoda तो देखकर बिल्कुल नहीं लगेगा कि हम केला का पकौड़ा बनाए हुए हैं। बहुत ही अच्छा लगता है ये देखने में और खाने में भी। तो चलिए पकौड़े को हम डाल देते हैं थाली में। इसी तरह से जो बाकी का बचा हुआ बैटर है सभी पकौड़ों को हम छान कर तैयार कर लेते हैं। अभी दोस्तों बरसात का मौसम चल रहा है, लेकिन बारिश तो नहीं हो रही है, बादल छाए हुए हैं। इस मौसम में अगर थोड़ा पकौड़े चटपटा मिल जाए खाने को तो बड़ा अच्छा लगता है और मन करता है कि मतलब थोड़ा चटपटा खाने का, तो इसीलिए हमने इस पकौड़ों को बनाया हुआ है। और देखिए ये भी हमारा पकौड़ा बनकर तैयार हो गया है। और चलिए अब दोस्तों खाने की तैयारी करते हैं। आप लोग भी आ जाइए गरम-गरम पकौड़ा खाने के लिए। तो ये देखिए दूसरा बैच का हम इसी छन्नी से ही छान लिए और अब हमें पलटा वलटा लगाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। बस अब हम इसे थाली में रख देते हैं। तो लीजिए दोस्तों पकौड़ा हमारा हो गया है तैयार। इसके साथ खाने के लिए हम पहले से ही बना कर रखे हुए हैं आम की चटनी बनाए हैं मीठी वाली। तो आइए दोस्तों सर्व करते हैं। आप लोग भी इस पकौड़े को ज़रूर बनाइए, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, ख़ास तौर से बरसात के मौसम में तो मज़ा ही आ जाता है दोस्तों अगर पकौड़ी और चटनी मिल जाए तो। तो अब हम फिर मिलेंगे दोस्तों आप लोगों से नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।